तो गुड़ और आटे की बर्फ़ी बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए, यहाँ पे मैंने एक बाउल में गुड़ को ग्रेट करके लिया हुआ है, तो बिल्कुल बारीक है अभी हमारा गुड़। और सेम बाउल से मैंने आटे को मेज़र किया है, तो यहाँ पे डेढ़ बाउल मैंने आटा लिया है, गेहूँ का आटा है ये। एक बाउल मैंने यहाँ पर देसी घी लिया है और बादाम मैंने ऐसे लंबाई टुकड़ों में कट करके लिए हैं गार्निशिंग के लिए। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर कढ़ाई को रखते हैं गैस पर और अब मैं इसमें घी डाल रही हूँ। तो घी को मेल्ट होने देंगे सबसे पहले। तो घी मेल्ट हो चुका है, तो अभी मैं इसमें आटा डाल रही हूँ और आटे को हम यहाँ पर रोस्ट करेंगे। तो आटे का कलर चेंज हो जाएगा और आटे में से बहुत ही अच्छी महक आएगी। तब तक हमें आटे को रोस्ट करना है। ध्यान रहे आटा कच्चा ना रहे बिल्कुल भी। तो देखिए बिल्कुल कलर चेंज हो चुका है, इससे ज़्यादा हम आटे को रोस्ट नहीं करेंगे। तो गैस को बंद करते हैं। तो हमने यहाँ पर जो आटा रोस्ट करके रखा था उसे हल्का ठंडा कर लिया है। यहाँ पे बादाम लिया है हमने। तो एक प्लेट को मैं ग्रीस कर रही हूँ जिसमें हम बर्फ़ी सेट होने के लिए रखेंगे। तो आप चाहे तो इलायची पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मुझे पसंद नहीं है तो मैंने नहीं यूज़ किया यहाँ पर। तो अब मैं इसमें गुड़ डाल रही हूँ। तो गुड़ जितना ज़्यादा बारीक होगा उतना ज़्यादा मिक्स करने में इजी रहेगा हमें। तो अच्छी तरह से मिक्स करेंगे अभी हम। तो अगर आप चाहें तो थोड़ा मावा भी यूज़ कर सकते हैं इसमें। तो बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो अभी जिस प्लेट में हम यहाँ पर बर्फ़ी सेट होने के लिए रखेंगे उसमें ट्रांसफ़र कर देते हैं। तो अभी हम गुड़ और आटे को अच्छी तरह से सेट करेंगे प्लेट में, जैसे हम बर्फ़ी जमाते हैं वैसे ही। तो देखिए अच्छी तरह से बिल्कुल स्पून से ही मैं यहाँ सेट कर रही हूँ। तो देखिए बिल्कुल प्लेन हो चुका है ये अभी। तो अब हम यहाँ पर जो बादाम रखे हुए हैं उससे गार्निश करेंगे हमारी बर्फ़ी को। तो मैंने यहाँ पे बादाम लिया है, आप पिस्ता या काजू जो भी आपको पसंद है वही लें। तो बिल्कुल अच्छी तरह से हम यहाँ पे बर्फ़ी को गार्निश कर रहे हैं।
बस स्पून से मैं इसे हाथ से ही सेट करती हूँ। तो ठंडा होने के लिए हम इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए रख देंगे। पाँच मिनट या दस मिनट में ठंडा हो जाएगा तो दस मिनट के लिए हम इसे फ्रीज़र में रखेंगे। फ्रीज़र में या फ्रिज में रखें आप इसे। तो देखिए फ्रिज में मैंने रखा था इसे तो दस मिनट के लिए रखा था। अब जो बर्फ़ी है वो अच्छे से सेट हो चुकी हैं। तो अभी मैं इसे नाइफ़ के साथ में कट कर रही हूँ। तो आप चाहें तो जैसी भी शेप दे सकते हैं बर्फ़ी को। तो देखिए जो बर्फ़ी है हमारी वो अच्छे से कट हो चुकी हैं और लुकिंग में भी ये बहुत अच्छी लग रही हैं, खाने में भी बहुत टेस्टी हैं। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। मुझे उम्मीद है कि आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। तो देखिए हमारी गुड़ और आटे की बिल्कुल परफेक्ट बर्फ़ी बनकर तैयार है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें।